Now students, we are going to solve the second numerical which is on page number 110. अब देखिए इसको भी है, जब भी आप motion lesson के numerical आप solve करने जा रहे हैं, you must keep in mind the three formulas. V equals to U plus 80, S is equals to UT plus half 80 square and the third one is V square minus U square equals to 2AS. यह तीन formula के बाहर से आपको कुछ भी नहीं आने वाला. हाँ, अगर हो सकता distance निकालना हो, velocity निकालनी हो, तो acceleration निकालनी हो, तो वो तीन formulas जो हैं, उनके अलग हैं, लेकिन ज़्यादातर जो 9th class में numerical जाते हैं, वो इनी तीन formulas पे based होते हैं. तो हम start कर लेते हैं, a train is traveling at a speed of 90 km per hour, एक train है, जो travel कर रही है, 90 km per hour की speed से, तो यू कितना हो जाएगा, 90 km per hour. brakes are applied, अब brakes लगा दी हैं हमने, अब क्या हो गया, उसने acceleration कितनी produce करी, uniform acceleration, minus 0.5 meter per second square, अब देखिए, speed decrease हो रही होगी, तब ही minus आया है, ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, जो speed decrease हो गई, तब minus है, तो velocity क्या हो गई, automatically, final velocity है, आपको पता है, यह initial velocity होती है, यह होगी, final velocity, अब हमें find क्या करना है, find how far the distance will go, how far the train will go, अब हमें क्या find करना है, distance find करना है, तो हमारे पास one, two, three things are given, and हमें fourth one निकालने है, distance, तो आप देखिए, बच्चों, आप मुझे बताइए, इसमें से कौन सा formula आ सकता है, यह तो नहीं आएगा, क्योंकि इसमें distance नहीं है, इन दोनों formulas में distance है, अब देखिए, यहाँ पर T है, यहाँ पर T नहीं है, क्या यहाँ पर T गिवन है, नहीं गिवन है, तो यह भी formula नहीं आएगा, we will go with the third one, V square minus U square equals to 2 AS, अभी हम देख लेते हैं, क्या हमें कभी भी किलोमेटर पर आर में numerical को solve करना होता है, नो, हम पहले किलोमेटर पर आर को change करेंगे, मीटर पर second में, और simple सा तरिका है, 5 over 18 के साथ उसको multiply कर देना, अभी cutting करके हमारे पास यहाँ जाँगा, मीटर पर, second 18 को cutting करिएगा, 90 के साथ, तो जो आएगा, उसको 5 को साथ multiply करिए, तो क्या आजाएगा हमारे पास, यह आई गया, 25 किलोमेटर पर, अब velocity कितनी है, final 0, initial कितनी है, यह वली जाएंगे हम, 2 आजाएगा, A कितना है हमारे पास, minus 0.5 और S हमें find out करना है, यह इस तरह से आजाएगा, and क्या हो जाएगा, हमारे पास, 2 multiply minus 0.5 S, अब हम S निकालने, 225 square आजाएगा, 2 multiply, 0.5 equals to S, अब देखिए, इसको मैंने square हटा दीजिए, minus से minus cancel हो जाएगा, इसको solve करेंगे, यह आजाएगा, उपर 10, अब सब को multiply करेंगे, 25 को 25 के साथ कितना आजाएगा, 625 distance है, तो यहाँ पे आजाएगा meter, तो यह आपका हो गया answer, this is done your numerical number 2,